असलाम लेकूम वेलकम तो हैनास किचरन मैं हूँ हैना आज हम बना रहे हैं लहौरी फिश उसके लिए मैं चाहिए फिश हाफ केजी रो फिश यूज करी हूं है बेसन हम लेंगे फो टेबल स्पून कार्लिक पेस वन टी स्पून दो अदद ग्रीन चीली लेंगे और इनको पे हम लेंगे वन टी स्पून भूना हुआ जीरा पाउडर हम लेंगे वन टी स्पून पैपरिका पाउडर हम लेंगे वन फो टी स्पून ज्राए धनिया और अनाट दना का मैंने वन वन टेबल स्पून लेकर उनको कूट कर हम यह लेंगे टू टेबल स्पून एक अदद हम ए नमक 1 तेबल स्पून गिंगर पाउडर 1 टीज़ नमक 1 तेबल स्पून सून पाउडर मेरिने शन रेडि कर लेंगे लेमन जूस चामल करेंगे ग्रीन चिली पेस्ट चामल करेंगे कार्लिक पेस्ट, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, भुनवा जीरा पाउडर, अजवाईन, लहोरी नमक यानि काला नमक, सौल्ट, धन्या पाउडर, सून्ट का पाउडर यानि यद्र का पाउडर, पेप्रिका पाउडर, कलर के लिए यूज़ करेंगे, यह भी शामिल कर लेंगे, सुका धनिया और अनाय दाना को जो कूट के रखा था वो भी शामिल कर लेंगे, इसे मिक्स कर लेंगे, इसके बाद हम इसमें शामल करेंगे एक अड़ अंडा इसे भी मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें शामल करेंगे बेसन और इसे भी मिक्स करके थोड़ा थिक है इसमें हम वन टीबल स्पून वाटर कर देंगे वन से टू टीबल स्पून और इसे मिक्स कर लेते हैं पिस्स को मेरिनेट कर लेंगे आप अगर चाहें तो पिस्स बड़े रख सकते हैं या इससे भी छोटा कर सकते हैं इसी बैटर को आप फिश फिंगर फ्राइज में भी यूज कर सकते हैं लहोरी फिश स्पाइसी मसाला बहुत होता है आप अगर चाहें तो कम यह जादा कर सकते मैंने नॉर्मल ही किया है मैक्सिमा हमें से 2-3 घंटे मेरिनेट करके रख सकते हैं मैं रखूंगी 2 घंटे के लिए अब हम करेंगे फिश को फ्राइ कर लेंगे जितनी एक टर्म में जाएंगी उतनी करेंगे बाकि हम नेक्स टर्न में कर लेंगे एक साथ सारा भर नहीं देंगे अग withdraw चुके हैं इनको हम निकाल लेंगे और बाकिक के जो बचखे हुए पिक्षर को भी फ्राइ chapter लेंगे ओào इनको फ्राइ करकर हम डेशौट लेंगे अगर आपको रेस्पी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए आपको ये रेस्पी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को सपोर्ट करें अपना ध्यान लखेगा मुझे द्वाम याद लखेगा अलाहाफ़ेज और थेंक यू पर वाचिंग दो वीडियो